सुप्रेम कोट में पॉल्यूशन पर हुई सुनवाई में उत्तरप्रदेश सरकार ने अजीब दलिल दी है। दिली NCR में पॉल्यूशन की याजका पर उत्तरप्रदेश सरकार की और से वरिष्ट वकीर रंजीत कुमार ने दलिल रही। उन्होंने कहा उत्तरप्रदेश में जो इंडस्ट्रिज है हवा का बहा उनकी तरफ है। पॉल्यूशन वाली हवा दिली की तरफ नहीं जाती है। पाकिस्तान की और से आने वाली प्रदूशित हवा दिली की हवा को खराब करने के लिए जिम्मेदार। दूसरी और उत्तरदेश की गन्ना और बूद्र इंडस्ट्रिज पर आठ घंडे के रिस्ट्रिक्शन की वज़े से असर पड़ा है। इसके अलावा सुप्रेम कोट की फटकार के बाद दिली में आज से सभी स्कूल बन रहेंगे। दिली सरकार ने गुरुवार को सुनवाई के बाद या फैसला लिया है। स्कूल कब खुले जाएगे अभी सरकार ने या साफ नहीं किया। सुप्रेम कोट में दिली सरकार को फटकार लगाते हुए कहा था कि जब करमचारियों को वर्ग फ्रोम दिया है तो फिर बच्चों को स्कूल जाने के लिए क्यों फोर्स किया जा रहा है। गरीब बच्चे आपके प्रचार के लिए सकड़क पर बैनर लेकर खड़े हैं। क्या आपको उनके स्वास्त की फिक्र नहीं है। कोट में केंदर दिली और पडोसी राजियों की सरकार को 24 घंटे का समय दिया था। और कहा था कि प्रदूशन कम करने के लिए कड़े कदम नहीं उठाए गए तो सुप्रीम को टास्क फोर्स का गठन करेगी। यह थी आज की खास खबर इस तरह खबरों से जुड़े गहने के लिए बने रहे हैं।